नमस्कार, Money Guru की इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं स्वाति रायना। बाजार चाहे ऊपर हो या नीचे, जो एक काम आपको नहीं करना है वो है आपका एसआईपी निवेश रोकना। एसआईपी निवेश से बाजार के हर मूड में आपको मिलेगा वेल्थ कमाने का मौका। आज हम बताएंगे पैसे से पैसे मल्टीपल करने का क्या है तरीका, और इस पर खास चर्चा के लिए हमारे साथ हैं Mohit Gang, CEO money front, और Vikas Puri, head west zone complete circle consultants. Mohit और विकास दोनों का बहुत स्वागत है Money Guru के आज के इस खास पेशकश में। और हम सब जानते हैं कि कंपाउंडिंग का ऐसा कमाल है जो कि wealth creation में सबसे ज्यादा मदद करता है। इसलिए जो हम एक लॉन्गर टर्म में इक्विटी के बेनिफिट्स देखते हैं, लॉन्गर टर्म में जो एसआईपी के फायदे देखते हैं, उस पर हम खास चर्चा करने वाले हैं। अगर हम एक लंबी अवधि में इक्विटी का ट्रेंड देखें मोहित, क्योंकि इक्विटी एक ऐसा एसेट क्लास है जहां पर लंबी अवधि में वेल्थ कमाने का सबसे बेहतरीन मौका निवेशकों को मिलता है, तो कैसा रिएक्ट किया है पिछले कई सालों में इक्विटी ने? लोग कहते हैं कि लंबी अवधि में इक्विटी से पॉजिटिव रिटर्न की जो दर है सबसे ज्यादा मिलती है, वो कैसे?
जी स्वाति, बहुत बहुत शुक्रिया शो में बुलाने के लिए। तो देखिए, आज जो हमने टॉपिक उठाया है एसआईपी का, वो मुझे लगता है कि किसी भी निवेशक के लिए, चाहे वो रिटेल निवेशक है या बहुत बड़ा निवेशक भी है, उसके लिए बहुत ज्यादा अहम है कि ये दर्शाता है कि आपको मार्केट में एंट्री कैसे लेना है, कितने डिसिप्लिन तरीके से लेना है और आप कैसे इसके जरिए एक बहुत बड़ा कॉर्पस खड़ा कर सकते हैं। तो अगर मैं आपके सामने कुछ मार्केट से रिलेटेड तथ्य रखूं, तो अगर आप देखेंगे और रोलिंग रिटर्न निकाले, अगर आप मार्केट का जून 1999 से निफ्टी का अगर हम रोलिंग रिटर्न निकालते हैं स्वाति, डेली रोलिंग रिटर्न, तो एक भी ऐसा पीरियड नहीं है जहां पर अगर आपने 7 साल के लिए निवेश किया है और मार्केट में आपको नेगेटिव रिटर्न मिले हैं। इनफैक्ट अगर आपने 7 साल से ज्यादा निवेश किया है अवधि के लिए, तो आपका मिनिमम रिटर्न मार्केट में 10% तो रहा ही रहा है। सिर्फ 2 ही ऐसे इंस्टेंसेस हुए हैं जब आपका रिटर्न 5% से 5 से 7% के बीच में रहा है। तो एक लंबी अवधि यानी 7 साल से ऊपर की अवधि अगर हम देख के चले, जो कि डेटा दर्शाता है कि इस अवधि में अगर आपने निवेश किया है इससे ऊपर की अवधि में, तो आपके रिटर्न बहुत अच्छे बने हैं। अगर यहीं पर अगर आपने 1 साल में, 2 साल में, 3 साल में अपने पैसे को निकालने की कोशिश की है, तो करीब 46% इंसिडेंट ऐसे हैं जहां पर अगर आपने 1 साल के अंदर पैसे को विड्रॉ करने की कोशिश की है तो आपने नेगेटिव रिटर्न ही देखा है। तो जितनी लंबी आपकी अवधि होगी उतना ही आप निश्चिंत हो सकते हैं कि आपके रिटर्न अच्छे नहीं, काफी अच्छे होंगे, राइट। अगर आप मार्केट का 44 साल का ट्रेंड भी देखें तो उसमें थे 35 साल मार्केट ने पॉजिटिव रिटर्न दिया है। कैलेंडर ईयर की मैं यहां पर बात कर रहा हूं, तो 35 कैलेंडर ईयर्स में मार्केट ने पॉजिटिव रिटर्न दिया है।
इसका मतलब कि अगर आप मार्केट में अपने निवेश को बनाए रखते हैं, उससे छेड़खानी नहीं करते हैं, उसमें से प्रॉफिट बुकिंग नहीं करते हैं, उसमें बहुत ज्यादा बदलाव नहीं करते हैं, उसे एक ढर्रे से चलने देते हैं और एक लय के साथ में अगर बढ़ाते रहते हैं, तो वो आपको डेफिनेटली बहुत अच्छे रिटर्न देगा। तो ये जो एक बेनिफिट है कंपाउंडिंग का, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग का, वो आपको तभी मिल पाएगा जब आप इसमें बने रहेंगे लंबी अवधि के लिए।
तो लंबी अवधि में ही इक्विटी आपको वो रिवॉर्ड देती है जिसकी आप चाह रखते हैं अपने पोर्टफोलियो से, लेकिन बस मूल मंत्र यही है कि आपको अपने निवेश में बने रहना है, SIP रोकनी नहीं है और निवेश को आगे बढ़ाते रहना है। और इसी से वो मैजिकल एक एट्थ वंडर जिसे कहा जाता है उसकी बात होती है, ये है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। तो लॉन्ग टर्म में इक्विटी ने कैसा परफॉर्म किया हमने तो ये समझा विकास, पर पावर ऑफ कंपाउंडिंग जो है वो लॉन्गर टर्म में पैसे से पैसा बनाने का कैसे एक बेहतरीन जरिया है।
धन्यवाद स्वाति, और आपने खुद ही ये चीज बोल दी कि एट्थ वंडर है कंपाउंडिंग। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं कि 15,000 की SIP यदि कोई व्यक्ति करता है 15 साल के लिए, और जैसा मोहित जी ने बताया कि लॉन्ग टर्म में पॉजिटिव रिटर्न्स रहे हैं इक्विटी मार्केट में, सो बहुत सारे म्यूचुअल फंड्स ऐसे हैं जिनकी रिटर्न, एवरेज रिटर्न अगर आप 10 साल की देखेंगे तो 17-18%, 20% के ऊपर रही है। और लगभग हर एक कैटेगरी में आप लार्ज कैप की भी बात करेंगे तो उसमें भी लार्ज कैप में भी 17-18% की रिटर्न रही है। तो मैं तो सिर्फ इतना बोलूंगा कि यदि 15,000 की SIP 15 साल के लिए करते हैं और यदि 15% की रिटर्न आती है तो 1 करोड़ का कॉर्पस बनता है। इस चीज में क्या है कि 1 करोड़ का सपना हर किसी का रहता है, लेकिन एक चीज जो जिसमें लोग थोड़े चूक जाते हैं वो है डिसिप्लिन। और यहीं से आपने शुरुआत की थी शो की कि चाहे कुछ भी हो जाए अपना जो डिसिप्लिन है SIP का वो बंद नहीं करना चाहिए। एक और चीज बोलूंगा कि यदि हम मॉल में जाते हैं, डिस्काउंट जब होता है तो भर भर के हम शॉपिंग करते हैं कपड़ों की, गाड़ियों पे डिस्काउंट आता है तो हम भागते हुए जाते हैं, लेकिन जब stock market में अच्छे स्टॉक्स बोल दीजिए या म्यूचुअल फंड्स में NAVs जब थोड़ी सी डाउन है तो वो एक तरह का डिस्काउंट है। उस समय आपको भागना नहीं है, उस समय आपको और एक्यूमुलेशन करनी है, ताकि जब मार्केट साइकिल टर्न होता है या मार्केट अच्छी भागती है तो आपने जितने ज्यादा यूनिट्स आपने इकट्ठे किए होंगे उसके ऊपर आपको बहुत अच्छा रिटर्न आएगा। सो ये कंपाउंडिंग का बेनिफिट तभी होगा जब आप अपना एक डिसिप्लिन मेंटेन रखेंगे। और कंपाउंडिंग क्या है, बेसिकली आपका जो कैपिटल है जो आपने इन्वेस्ट किया है उसके ऊपर एक इंटरेस्ट की इनकम आई एक साल, अगले साल वो कैपिटल प्लस इंटरेस्ट के ऊपर अर्निंग आ रही है प्लस एक नया कैपिटल जुड़ रहा है, तो ये एक स्नोबॉल इफेक्ट होता है जिसकी वजह से एक कंपाउंडिंग इफेक्ट आता है। और एक बड़ी छोटी सी जो आप रकम है उससे भी आप 1 करोड़ का सपना देख सकते हैं।
तो छोटी सी रकम से भी करोड़ों का सपना आप देख सकते हैं। वो सपना हकीकत में तभी तब्दील होता है जब आप इस निवेश को जारी रखते हैं, जैसा पावर ऑफ कंपाउंडिंग का मैजिक बताया विकास ने। और यही जो wealth creation का जो एक पूरा एक जर्नी है मोहित, SIP के जरिए, वो बाजार के हर साइकिल में कैसे काम करता है? क्योंकि बाजार के हाइज, बाजार के लोज अलग अलग साइकिल में हम देखते ही रहते हैं। जब बाजार थोड़ा सा नीचे जाता है, निवेशकों में डर रहता है कि क्या हम प्रॉफिट बुक कर लें, अपने पैसे निकाल लें। लेकिन कहा जाता है कि ऐसे गिरावट भरे बाजार में ही SIP जारी रखने से आपको लंबी अवधि में वेल्थ कमाने का मौका मिलता है। तो SIP से वेल्थ में इजाफा बाजार की गिरावट में कैसे काम करता है और बाजार के हाइज में कैसे काम करता है?
जी स्वाति, इससे पहले मैं इसका जवाब दूं, मैं आपको एक कुछ छोटे बहुत ही इंटरेस्टिंग से आंकड़े बताता हूं। अगर किसी निवेशक ने मार्केट में बेस्ट 10 दिन मिस कर दिए निवेश के, यानी अगर मैं एक मार्केट का ट्रेंड लूं 18 साल का, पिछले 18 साल का मार्केट देखूं और उसमें सिर्फ 10 दिन मैंने मिस कर दिए, और वो मिस किसी भी कारण से हो सकते हैं, मैंने कुछ महीने के लिए अपनी SIP बंद कर दी, मुझे लगा मार्केट गिर रहा है, मैंने अपनी SIP रोक दी, मुझे लग रहा है मार्केट बहुत हाई है, मैंने अपनी SIP रोक दी, किसी भी कारण से अगर मैंने 10 अच्छे दिन निवेश के अपना पैसा मार्केट में नहीं डाला, जो कि मार्केट के लिहाज से बहुत अच्छा मूवमेंट था मार्केट में पॉजिटिव उस दिन, तो जो मेरा पोर्टफोलियो वैल्यू है स्वाति, वो 50% से कम हो जाएगा। 18 साल का अगर मैं अक्यूमुलेशन देखूं तो 50% इंपैक्ट आ जाएगा मेरे पोर्टफोलियो की मार्केट वैल्यू में। और अगर यहां पर मैं 10 दिन की बजाय मार्केट के बेस्ट 30 दिन मिस कर देता हूं, पिछले 18 सालों में अगर मैं सिर्फ 30 अच्छे दिन मिस करता हूं, तो मेरा जो पोर्टफोलियो वैल्यू है वो 85% तक कम हो जाएगा। तो इतना ज्यादा इंपैक्ट होता है कुछ अच्छे दिनों का मार्केट में कि अगर आप उन दिनों में बने हुए नहीं हैं मार्केट में, अगर आप उन दिनों में निवेश नहीं कर रहे हैं, किसी भी कारण से आपने डर के या फिर ग्रीड से या फियर से या किसी भी साइकोलॉजी से अगर आपने अपने पैसे को निकाल लिया है मार्केट से या आपने प्रॉफिट बुकिंग कर ली है, तो आपको सबसे ज्यादा नुकसान तभी होगा जब आप ऐसे दिन मिस कर जाएंगे। एक और छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। कोविड के टाइम पे 23 मार्च 2020 को उस साल का सबसे बुरा दिन था जब मार्केट का सबसे बुरा करेक्शन आया था। उसके ठीक अगले ही दिन 24 मार्च 2020 को उस साल का सेकंड बेस्ट डे था मार्केट में। तो कहने का मतलब ये कि किसी ने अगर 23 मार्च 2020 को डर कर मार्केट से पैसा निकाल लिया, तो 24 मार्च का दिन अगर आपने मिस कर दिया तो आपने मार्केट का एक बहुत बड़ी रैली या बहुत बड़ा मोमेंटम मिस कर दिया है। तो SIP का जो मूल कॉन्सेप्ट है स्वाति, वो तभी काम करता है जब आप मार्केट के उतार चढ़ाव में, अप्स एंड डाउन्स में, हर साइकिल में अगर आप बने रहेंगे, डिसिप्लिन तरीके से निवेश करते रहेंगे, तभी आप गिरते हुए मार्केट में ज्यादा यूनिट्स अक्यूमुलेट करेंगे, रूपी कॉस्ट एवरेजिंग वहां पर काम आएगी।
और वो यूनिट्स जब वो अच्छे चलते हुए मार्केट में, बढ़ते हुए मार्केट में जब एक साथ आपके लिए काम करेंगी, तब जाकर आपके लिए एक बड़ी रकम इकट्ठी होगी। तो सबसे बड़ा और सबसे इकलौता मंत्र जो SIP का है कि आप कभी भी अपने निवेश को बंद मत होने दीजिए, बस।
बिल्कुल, तो कभी अपने निवेश को बंद मत होने दीजिए और बाजार की गिरावट में भी, बाजार की हाइज में भी कैसे SIP ने मैजिकल वर्क किया है किसी के पोर्टफोलियो के लिए, ये बखूबी बताया मोहित ने। जो पूरा ये निवेश का जो एक सफ़र होता है विकास, वो बहुत धैर्य और अनुशासन का होता है। अगर आप सोचेंगे रातों रात मेरी वेल्थ क्रिएट हो जाएगी तो वैसा होता नहीं है, आपको इस पर काम करना पड़ता है और इसी में SIP मदद करती है। कहा जाता है कि जब आप एक अपने निवेश की जर्नी पर जाते हैं तो पहले के माने अगर आप 1 करोड़ कमाना चाहते हैं या 10 करोड़ कमाना चाहते हैं फॉर एग्जाम्पल, तो पहले के जो लाख हैं या 50 लाख है उसको कमाने में थोड़ा समय लग जाता है, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे करके वही जो 50 लाख है वो बहुत जल्दी बन जाएंगे। तो ये काम कैसे करता है ये आपसे समझना बेहद ज़रूरी है। कैसे शुरुआत थोड़ी सी कठिन ज़रूर होती है, लेकिन अगर आप इस जर्नी को जारी रखें उसके बाद ये धीरे धीरे ऐसे ही कंपाउंडिंग से आपका पैसा डबल और ट्रिपल होता रहता है।
जी स्वाति, क्योंकि जो wealth creation है वो कहीं ना कहीं एक टेस्ट मैच की तरह है कि जहां पे आपको कई बार डक भी करना पड़ेगा, कई बार आपको चौका का मौका मिलेगा तो भी लगा सकते हो, लेकिन आपको टिके रहना बहुत जरूरी है। टेस्ट मैच का वही एक सबसे बड़ा टेस्ट होता है। इसी तरह निवेश में टेस्ट मैच की अप्रोच रखेंगे तो बेहतर है, 20-20 ना खेलेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, because 20-20 में आप देखते हैं गेम कैसे यहाँ से वहां बदल जाती है। सो कहने का मतलब ये है कि जब आप लंबे समय के लिए टिके रहते हैं बाजार में, सो मार्केट हमेशा एक साइकिल लेके आता है, because कुछ ग्लोबल रीजंस होते हैं, कुछ डोमेस्टिक रीजंस होते हैं। कैपिटल मार्केट से stock market कभी लीनियर नहीं चलती। मान लीजिए आपको एफडी में 7% का या 8% की एक रिटर्न है, आपको हर साल वो 8% की रिटर्न मिलेगी। That is a characteristic of a debt fund और एफडी। लेकिन कैपिटल मार्केट कभी लीनियर नहीं होती कि भाई अगर 13% या 14% से निफ्टी ग्रो किया है पिछले 25-30 साल में तो हर साल 14% मिलेगा, वो नहीं होगा। वो जैसा मोहित जी बोल रहे थे कि कुछ अच्छे दिन आपने मिस कर दिए तो आप एक अच्छी रिटर्न जो है खो देंगे। और होता क्या है कि यदि आप वो जो डिसिप्लिन अगर मेंटेन नहीं रखते हैं तो किसी एक साल में हो सकता है मार्केट आपको -5% की रिटर्न दे दे और अगले साल वो 30% प्लस दे दे, तो आपकी एवरेज जो है वो अपने आप सुधर जाएगी। लेकिन आप निवेश के टाइम पे जब खराब साल था उसमें बने रहे और जब अच्छा साल आया और आप वहां से निकल गए, आपने पार्टिसिपेट नहीं किया, तो उसकी अपसाइड नहीं मिलेगी, क्योंकि कैपिटल मार्केट जैसा मैंने बोला वो लीनियर नहीं है। तो समय निकालना बहुत जरूरी है कि आप कितना लंबा समय निकालते हैं, उसमें आपको मार्केट की जो साइकिल होती है वो अगर कंप्लीट मिल गई, उसमें उतार भी होगा चढ़ाव भी होगा, बट इवेंचुअली आपको अगर लॉन्गर ड्यूरेशन में देखेंगे, मार्केट हमेशा पॉजिटिव रिटर्न देके जाएगी। और इसीलिए जब हम ये डेटा एनालिसिस करते हैं कि पिछले 5 साल का रिटर्न क्या रहा, तो आज की डेट में भी अगर आप लाइव एग्जाम्पल देखेंगे तो पिछले 5 साल से जो लोग बने हुए हैं, because Covid को आए हुए 5 साल नहीं हुए, तो which means कि कोविड से पहले के भी अगर कोई निवेशक है जिन्होंने कोविड में अपने पोर्टफोलियो को बहुत ज्यादा डिस्ट्रॉय होते देखा लेकिन बने रहे, वो आज 5 साल या 4 साल के ऊपर जो है वो 20% CAGR, which means annualise जो ग्रॉस रिटर्न है कि हर साल उनका एवरेज रिटर्न 20% बना है। और वो अगेन सिंपल इंटरेस्ट नहीं है, वो कंपाउंड है, यानी कि आपकी जो इन्वेस्टेड अमाउंट है और जो आपकी अर्निंग हुई एक साल की, अगले साल में उसमें वो ऐड होगा, फिर उसके बाद वो ऐड होगा। तो जो ये wealth creation है जिसमें जितना टाइम निकालेंगे उतना कंपाउंड होगा। और एक और लास्ट में आपको मैं ये एग्जाम्पल दूंगा कि यदि आप अच्छे म्यूचुअल फंड्स ले लें जो 17-18% की ग्रोथ रेट से बढ़ रहे हैं, मैं ये बोलूंगा कि अगर आप 14.5-15 से भी अगर आप उसको करते हैं तो लगभग 5 साल में आपका पोर्टफोलियो डबल हो जाएगा। तो आप एक 15 साल का टेन्योर देखिए कि यदि किसी का 15 साल में 1 करोड़ बन गया, उसको अगला 2 करोड़ बनने में केवल 20 साल लगेंगे, which means another 5 years, और अनदर 5 इयर्स में वो 4 करोड़ हो जाएगा। यानी जिस 1 करोड़ को कमाने में आपको 15 साल लगे, उसके बाद यदि आप नया पैसा नहीं भी डालते हैं और अगर आप बने रहते हैं तो यही आपका 1 करोड़ अगले 10 साल में 4 करोड़ हो जाएगा। This is the power of compounding.
बिल्कुल, और पावर ऑफ कंपाउंडिंग का यही कमाल है। कुछ फंड्स के SIP returns हम पिछले 3, 5 और 10 साल में देखें और अलग अलग कैटेगरीज के फंड्स हैं, लार्ज कैप भी है इसमें, स्मॉल कैप भी है, मल्टी कैप है, एक इंडेक्स फंड भी है। तो 3 साल में लगभग हमने लोएस्ट से लोएस्ट जो हमने फंड दिखाए हैं 15% कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा लगभग 30-36% तक के रिटर्न गए हैं। वही 5 साल में 46% तक का रिटर्न कुछ फंड ने दिया है। 10 साल में भी लगभग 25 से 26% का highest return as per this list हमने देखा है। तो एक लॉन्ग टर्म की जर्नी किसी भी फंड में जारी रखने की ज़रूरत है, जिससे आपकी SIP से आपको मुनाफा मल्टीपल करने में ज़्यादा से ज़्यादा फायदा मिले। एक ब्रेक का वक्त हो गया है। ब्रेक के बाद समझना ज़रूरी है कि आप SIP करना तो चाहते हैं पर उसकी रकम आपको तय कैसे करनी है कि आप SIP कितनी करें, कितनी SIP से शुरुआत करें, इस पर भी करेंगे चर्चा थोड़ी देर में। देखते रहिए Money Guru. तो आज हम बात कर रहे हैं SIP से कैसे आप वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं, उसके कुछ स्मार्ट टिप्स हम ले रहे हैं हमारे दो एक्सपर्ट्स हैं। हमारे साथ मोहित गांग हैं और विकास पुरी हैं। कई बार कंफ्यूजन ये निवेशकों में हो जाती है कि मुझे SIP तो करना है पर SIP की रकम कितनी होनी चाहिए, तो कैसे सुनिश्चित करें कि आपके SIP की रकम कितनी हो। मोहित, क्या आप मदद करेंगे निवेशकों की ये डिसाइड करने में कि किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है कि आपको SIP कितनी रकम से शुरू करनी चाहिए?
स्वाति, देखिए, ये एक ऐसा सवाल है जो कि हर इंडिविजुअल को अपने लिए खुद आंसर करना पड़ेगा। पर जहां तक मेरे लिहाज से अगर आप पूछेंगे तो आप जितनी ज्यादा से ज्यादा रकम को अलग रख सकते हैं निवेश के लिए, अगर आपकी आय 100 रुपया है तो उसमें से आप सबसे पहले 25, 30, 40 रुपया जितना भी अलग कर सकते हैं निवेश के लिए उसको अलग कर दीजिए और वहां से शुरुआत करिए। अगर इसका मुझे प्रॉपर आंसर देना है तो वो इस तरह से होगा कि आप अपने गोल निर्धारित करिए। सपोज करिए आपका गोल है रिटायरमेंट, यानी 60 साल की उम्र पे लेट से आपको 10 करोड़ रुपए इकट्ठे करने हैं। तो उस 10 करोड़ रुपए को आप अपनी आयु के हिसाब से आप ये देखिए कि आपके पास में कितनी समय अवधि बची है। अगर आप 25 साल की उम्र में स्टार्ट करते हैं और आप 12% का रिटर्न अज्यूम करते हैं तो सिर्फ 15,000 रुपए की मंथली SIP से आप अपने गोल को हासिल कर लेंगे। पर अगर यही आप लेट हो चुके हैं और आप 30 साल में शुरू कर रहे हैं तो आपको अपनी SIP की रकम को दुगना करना पड़ेगा, उसे बढ़ाकर 28,000 रुपए करना पड़ेगा। और अगर आप बहुत ज्यादा लेट हो चुके हैं, आप 30 पर नहीं 40 पर शुरुआत कर रहे हैं और 60 पर रिटायर होना चाहते हैं 10 करोड़ के साथ में, तो आपको अपनी SIP की रकम को 6 गुना करना पड़ेगा, यानी 15,000 के बजाय आपको उसे 1 लाख रुपए पे ले जाना पड़ेगा, तब जाकर आप अपने गोल को हासिल कर पाएंगे। तो शुरुआत वहीं से होगी कि आपका लक्ष्य क्या है, उस लक्ष्य की समय अवधि क्या है, आप कब शुरुआत कर रहे हैं। जितना जल्दी आप इस प्रक्रिया को शुरुआत करेंगे, जितनी जल्दी आप इसे किक स्टार्ट करेंगे, उतनी ही ज्यादा रकम आप आसानी से छोटे-छोटे SIP से भी इकट्ठी कर पाएंगे। तो सबसे बुनियादी बात यही है स्वाति कि जितनी बड़ी आपको पूंजी इकट्ठी करनी है उसकी तासीर में सिर्फ एक ही चीज है, वो ये है कि आप जल्द से जल्द अपनी SIP को शुरू करिए।
जितना जल्द हो उतनी जल्द SIP शुरू करें। अपनी आय का कुछ हिस्सा आप निवेश के लिए रखें और उससे SIP की शुरुआत करें। और इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कई बार लोग भूल जाते हैं। आप SIP की रकम तय कर देते हैं लेकिन उसके बाद उसको बढ़ाना भूल जाते हैं, इसलिए इसमें काम आता है स्टेप अप SIP। विकास, जरा समझाइए जो SIP को स्टेप अप करने का तरीका है वो क्या सही तरीका है, कितने प्रतिशत से कब कब एक निवेशक को अपनी SIP को स्टेप अप करना चाहिए?
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है स्वाति। ये एक बहुत अच्छी सुविधा है जो म्यूचुअल फंड हाउसेज सबको देते हैं सिप करते हुए, और उसमें आप दो तरीके से अपना स्टेप अप कर सकते हैं। या तो ये देखिए कि आपके हर साल जो इजाफा हो रहा है, जो आपके इनफ्लोज बढ़ रहे हैं, आप एक परसेंटेज तय कर सकते हैं कि मैं 10% स्टेप अप करना चाहता हूँ, या आप इन्फ्लेशन को देख लीजिए कि भाई रफली 6% की अगर इन्फ्लेशन है तो मैं 5 to 6% का स्टेप अप तो जरूर करूँ। However right parameter would be कि आपके इनफ्लोज यदि बढ़ रहे हैं तो आप अपना स्टेप अप बढ़ाते जाइए। But to make it simplify, यदि कोई 10,000 की SIP कर रहा है और वो 10% का स्टेप अप ऑप्शन चूज करते हैं तो क्या होगा कि अगले साल उनके जो SIP है 10 के बदले 11,000 के जाने लग जाएंगे और वो 10% कंटिन्यू रहता है तो उसके अगले साल आपका वो जो इन्वेस्टमेंट है वो 12,100 के आसपास का SIP आपका जाना शुरू हो जाएगा। सो ये एक ऑटो मोड पे आपने अगर स्टेप अप फैसिलिटी ले ली तो ऑटोमेटिकली आपके जो अकाउंट से पैसा डेबिट होता है SIP के लिए वो उस प्रपोर्शन में बढ़ता जाता है। तो स्टेप अप हो गया। या इसमें एक अच्छा ऑप्शन ये भी होता है स्वाति कि आपके SIPs जो चल रहे हैं वो चलने दीजिए और यदि बीच में कोई बोनस आ गया या कोई विंडफॉल कैश फ्लो आ गया तो आप उसको एज अ टॉप अप कर सकते हैं या एडिशनल परचेज भी उसको बोलते हैं। तो ऐसा कोई वो मतलब नहीं है कि अगर SIP चल रहा है तो उसमें हम एडिशनल परचेज नहीं कर सकते। ये बहुत ही फ्लेक्सिबल तरीका है म्यूचुअल फंड ने जो दिया हुआ है इन्वेस्टर्स को कि आप उस SIP को चलने दीजिए और उसमें एडिशनल टॉप अप कर दीजिए। फिर अगले साल जब आपके इनफ्लोज बढ़ते हैं तो आप अपने SIP का अमाउंट बढ़ा दीजिए या स्टेप अप करिए और प्लस विंडफॉल गेन्स या बोनस या कुछ भी इंसेंटिव्स आते हैं उसमें आप टॉप अप करते रहिए। और स्पेशली ऐसा मौका जब वॉलेटिलिटी बहुत हाई है या पिछले दिनों बाजार जब गिरा था, ऐसे मौके पे टॉप अप करना या एडिशनल परचेज करना तो बहुत ही अच्छा रहेगा पोर्टफोलियो के लिए।
बिल्कुल मोहित, ये आपसे समझना ज़रूरी है कि यूजुअली कितने फंड में SIP करनी चाहिए? क्या हर एक गोल के साथ एक SIP को जोड़ना सही रहता है? ये एक सही स्ट्रैटेजी रहेगी जिससे कि एक निवेशक को ये भी मालूम चले कि अगर मैंने अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए एक SIP की है तो उसको मुझे छेड़ना नहीं है, रिटायरमेंट के लिए अगर एक SIP की है तो उसको बिल्कुल अनटच रखना है। तो क्या एक स्ट्रैटेजी सही रह सकती है कि एक गोल एक SIP?
जी स्वाति, I think मुझे लगता है कि ये सबसे बेहतरीन स्ट्रैटेजी यही होती है कि आप अपने गोल्स को टैग कर दीजिए। गोल जितना बड़ा हो उतनी ही दूरगामी आपकी SIP होनी चाहिए। अब वो हो सकता है कि रकम के लिहाज से आप उसमें कितने फंड्स होने चाहिए वो तय करेंगे। जैसे मान लीजिए मेरे रिटायरमेंट का लक्ष्य जो है कि वो सबसे लंबा लक्ष्य है और उसके लिए रकम भी बहुत बड़ी है, तो हो सकता है वहां मैं एक नहीं 2 या 3 फंड्स का या 4 फंड्स का एक कॉम्बिनेशन बनाकर उसकी SIP करूं, बट उसे मुझे अलग बकेट में रखना चाहिए। अगर कोई मेरे शॉर्ट टर्म गोल्स हैं, 5 साल के, 10 साल के, बच्चों की पढ़ाई या कुछ भी वो गोल हो, तो उनकी अगर SIP अलग चलेगी तो मुझे हमेशा से उसे ट्रैक करने में मदद मिलेगी। मुझे ये भी पता लगेगा कि मैं ऑन ट्रैक हूँ, ऑफ ट्रैक हूँ, मैं अपने गोल से कितना दूर हूँ, कितना पास हूँ। अगर मान लीजिए मैं गोल को जल्दी अचीव कर लेता हूँ 1-2 साल पहले, तो मैं उस रकम को सेव भी कर सकता हूँ, उसे डेट में निवेश कर सकता हूँ 1-2 साल पहले गोल के, और उसे सेव कर सकता हूँ। और अगर मैं उसमें बहुत दूर चल रहा हूँ, उस गोल से बहुत दूर हूँ, तो मैं उस रकम को बढ़ा सकता हूँ, उसमें स्टेप अप SIP कर सकता हूँ, उसके निवेश के प्लान को बदल सकता हूँ। तो बहुत ज़रूरी है कि हर गोल के लिए, हर लक्ष्य के लिए आप एक अलग SIP निर्धारित करें। इसे ट्रैक करने में आसानी होगी, बट ये ज़रूर ध्यान रखें कि पूरे पोर्टफोलियो में आप फिर भी 8 से 10 स्कीम को क्रॉस ना करें। उससे ज़्यादा स्कीम्स होंगी तो बहुत ज़्यादा क्लटर हो जाएगा, तो उसे फिर भी एक कंसोलिडेटेड तरीके से ही चलाइए।
बिल्कुल, तो SIP से कैसे आप अपना मुनाफा कर सकते हैं मल्टीपल, इसका तरीका, इसके मायने हमने समझे। बहुत धन्यवाद करते हैं मोहित और विकास, आप दोनों का ही हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए। वक्त एक ब्रेक का है, देखते रहिए zee business.